सागत है आपका मोडलर वोड़वर्किंग एंड फैब्रिकेशन में यह सर्कुलर सोय है मेरे पास जो की डॉंग चेंग कंपनी का है चाइना मेड है दोस्ते इसको मैंने दस हजार कर परचेश करेंगे शायद वो इसका मुकाबला कर पाए और जबकि इसकी जो कीमत है वो 4000 के आसपास है अभी अगर कुछ प्राइज इंक्रीज हुए होंगे तो इसकी कीमत 4000 के आसपास पहुंच गई होगी लेकिन मुझे नहीं लगता कि इतनी कीमत इसकी इतना अच्छा है कि यह मेरा साथ अभी तक 220 वोल्ट 240 वोल्ट और 180 mm का इसका साइज दिया हुआ इन्होंने 1100 वाट की इसकी जो है मोटर है और 4900 आर्पियम है इसके सीरेल नंबर इन्होंने यह दिया हुआ है इसका जियांग सू डॉंग चैंग एम एंड टूल्स कंपरी लिमिटेट मैंड इन चाइना दोस्तों इसकी बॉड़ी कहने को तो प्लास्टिक की है लेकिन यह बॉड़ी जो है इसकी वो लोहे से ज्यादा मजबूत है जो बैंच होती है बैंच के ओपर हम काम कर रहे हैं जैसे मैंने बैंच के ओपर यह रखा हुआ है अगर यह नीचे यह कहने को तो पुरानी मशीन हे लगा कि मुझे आपको बताना चाहिए कि यहे कितना अच्छा सौ्ब्लोश हो है और दोस्तों इसके साथ एक बिलेण भी मुझे साथ में ही मिला था इसके तो यह साल है हिर Kenya इन्होंने बिलेड दिया था मुझे बीच में मैंने एक दो ब्लेड इसमें इस्तमाल किये थे लोकल मार्गेट से प्रचेस करके लेकिन उन्हों इसका अश्का काम नहीं दिया यह है इसका मैनुवल और यह मैंने अभी तक समाल के रखा हुआ है तीन साल से यह उन्होंने मैनुवल दिया था इसका मॉडल नंबर सब्सक्राइब कर लेते हैं और यह रहा इसका वरेंटी कार्ड बार असाथ 2008 को मैंने यह पर्चेस किया था देख सकते हैं यह डेट लिखी है इसमें इसके साथ इनों ने दिये थे हमें यह कारवन और इसकी ब्लेट चेंज करने के लिए कि शली दोस्तों है कि इसमें यहां पर इसके टायर लगे वह थे लगवक इसके इसके इधर भी था एक इधर भी था कुछ जोर से रख दिया तो प्लास्टिक टायर थे इसके तो वह टूटके हैं लेकिन बाकी इसमें अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं है और ब्लेड भी इसका बढ़िया है जैसे अधर प्रेट हमारे होते हैं वह कटिंग में ज्य कि आप 10,000 का सर्कुला शो परचेज ना करके अगर आप टॉंग चैंक का केम वाई 185 अगर परचेज मुझे लगता कि गलत नहीं होगा तो मेरा काम है आपको जानगारी देने का अपने कार्पेंटर भाईयों के पैसे बचाने का तो आप अगर सर्कुला शो परचेज करने है तो मैंने आपको दिखा दिया है कमेंटर में बताईए कि आपको यह वीडियो कैसा लगा चलिए देखते हैं यह कैसा परफॉर्म करता है कि दोश्या जवाब की ज़हें कि मुझे नहीं लगता कि अगर हम धाशे और करेंगे तो इसका मुकाबला करेगे तो इसमें हैवी बोडि और मजबूत शर्कुला शो इतना वजंदार मान लीजी कि अगर इसका हम केवल शो बना है ना टेवल में उसको लगा दें और टेव बहुत अच्छा परफॉंग को देगा यह क्योंकि मैंने टेबल में भी इसको इसको इस्तेमाल किया है मैंने टेबल शो में टेबल में इसको अरजेस्ट किया था टेबल शो बनाया था मैंने इसका और इसने बहुत अच्छा काम किया था उसमें यह डेड़ इस तक आपकी प्रवन तक चेंज नहीं किये हैं और इसकी जो यह प्लेट है ना इसका जो प्लेट है इसका जो बेस है यह भी बहुत ज्यादा मजबूत है दोस्तों इसमें इसके अर्चेसिंग दी वही है आप इसको टेपर में भी कटिंग कर सकते हैं इसका दोनों तरफ दिया हुआ है इन्होंने चाइना में आज तक जितनी भी मशीन परचेस किये ना सबसे अच्छी मशीन दोस्तों मुझे यही लगी है अब देख सकते हैं इसका टेपर भी चाल भी इसमें जगा भी इतनी दीवी है ना इन्होंने अर्जेस्टिंग के लिए कि बहुत ही दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स में बताएं कि मैं जानकारी पूरी आपको दे पाया या नहीं दे पाया क क्या या आपको मशीन पसंद है क्या आप इसको पर्जेस करना चाहते हैं और यूंहीं आप अपना प्यार हमारे साथ बनाए रखें पूरा सपोर्ट करें दोस्तों मैं आगे भी इस तरह की फनीचर से लिएटेट और वुड़ वर्किंग और वीडियो आगे आता रहूंग कि अपको जंका दियतर